Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं शेयर करने वाली हूँ खट्टी मीठी और बहुत ही टेस्टी आइसक्रीम की रेसिपी। और इस आइसक्रीम को मैं कच्चे आम से और बहुत आसान तरीके से बनाने वाली हूँ। वीडियो को पूरा एंड तक देखें बिना स्किप किए, और अगर आपको मेरी मेहनत और रेसिपी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखने के बाद ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए बिना देर किए खट्टी मीठी आइसक्रीम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे खट्टे और कच्चे वाले दो मीडियम साइज़ के आम लिए हैं। ये करीब 400 ग्राम आम है और आम को मैंने पानी से अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब एक प्रेशर कुकर लेंगे और इसमें आम डालेंगे और इसी के साथ इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः सीटी आने देंगे और उसके बाद प्रेशर कुकर को खुद से ही ठंडा होने देंगे। मैंने यहाँ पे आम के बॉयल होने के बाद छिलके हटाकर आम का पल्प निकाल लिया है। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें पाँच बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसे ग्राइंड कर लेंगे। चीनी को ग्राइंड करके इसी तरह हम पाउडर बना लेंगे। अब हम इसमें आम का पल्प ऐड करेंगे और इसी के साथ इसमें आधा कप फ्रेश पुदीना के पत्ते ऐड करेंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच काला नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे। पानी ऐड करने के बाद इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। आइसक्रीम बनाने के लिए आइसक्रीम बेस हमारा तैयार है। मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं ये ज़्यादा ना पतला है और ना ज़्यादा गाढ़ा। अब मैंने यहाँ पे आइसक्रीम को जमाने के लिए इस तरह का आइसक्रीम मोल्ड लिया है और एक एक करके सारे में हम आइसक्रीम बेस डालेंगे। मैंने यहाँ पे दो स्टील के ग्लास भी लिया है, इसमें भी हम आइसक्रीम बेस डालेंगे। अब हम इसे एल्युमिनियम फॉयल से अच्छे से कवर कर लेंगे। आप यहाँ पे कवर करने के लिए क्लिंग रैप भी यूज़ कर सकते हैं और आइसक्रीम के मोल्ड के कवर से भी इसे कवर कर सकते हैं। कवर करना इसीलिए ज़रूरी है ताकि इसमें एयर पास ना हो और आइसक्रीम में बर्फ़ ना जमे। कवर करने के बाद अब हम इसमें इस तरीके से सारे में थोड़ा-थोड़ा कट लगा लेंगे।
कट लगाने के बाद अब हम इसमें इस तरीके से आइसक्रीम स्टिक डालेंगे। स्टिक को हमें पूरा नीचे तक अच्छे से रखना है। अब हम आइसक्रीम को जमने के लिए आठ से नौ घंटा इसे हम फ्रीजर में रख देंगे। नौ घंटे बाद मैंने आइसक्रीम को फ्रीजर से बाहर निकाल लिया है। अब हम इसका कवर हटा देंगे। कवर हटाने के बाद इस तरीके से हम इसे कुछ सेकंड्स के लिए पानी में डिप कर लेंगे। यहाँ पे मैंने नॉर्मल नल का पानी यूज़ किया है। अब हम आइसक्रीम को निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं हमारा कितना मज़ेदार खट्टी मीठी कच्चे आम से बनी हुई आइसक्रीम तैयार है। आप इस गर्मियों के मौसम में कच्चे आम से बनी हुई खट्टी मीठी इस आइसक्रीम को ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी बनती है। और इस खट्टी मीठी आइसक्रीम को बच्चे और बड़े सब मांग कर खाएंगे। आपको मेरे आज के ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट के थ्रू ज़रूर बताएं। और अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।